शुरू करते हैं आज का ब्लोग तो गूड मार्निंग फ्रेंड्स कैसे हैं आप सबी आप संबका हुआ फिर्स वाघी हैं मेरे चैनल पारॉल्ल आनला ब्लोग में तो मॉर्निंग हो चुकी है, साड़े पांच विजरा है और मैं उठ चुकी हूँ तो सबसे पहले मैं साड़ दरवाचे खोल देती हूँ और जो लॉक लगाते हैं वो भी खोल देते हैं तो आज है जन्मास्ट में, तो जन्मास्ट में की आप सबी को धेर सारी बदाईयां तो मेरा ब्लॉग थोड़ा लेट आ रहा है, मैं एडिट नहीं कर पाई थी और ये देखिए मौसम एकदम बादल बने हुए हैं और मैं छट पे आके देखिए तो जन्मास्ट में वाले दिन बोलते हैं कि पारिस होती ही होती तो हलकी बुद्णबांदी भी हो रही थी ये देखिए बहुत हलकी बुद्णबांदी हो रही थी तो यहां पर मैं कर लेती हूं आन्या के लंच की तयारी तो यहां पर मैं बना रही हूँ भी राजमा चावल क्योंकि उसको उसने राथ ही बो दे तो मुझे यही ले जाना है पूरी वगरा कुछ नहीं फिलाव तो मैंने आटा भी लगा दिया कि मैं पूरी आलूगी इसको फटाफट पैक कर दूंगी कि थोड़ा थोड़ा सारी ची तो इसलिए उसको जो पसंद है मैं किवल वही उसको खिलवा देती हूं पूरी बना दी थी कि ठीक है पूरी ले जाओ और अज में सिल्वर फॉाइल में रख रही हूं कि मेरा वर्टर पेपर खतम हो गया था और यहां पर मेरा बेटा भी एकदम नहाद होके रेडी हो गया बिस्किट और तो सबसे पहले मैं बना लेती हूं घी जो मैंने मलाई निकालके एक अपतेगी रखिवी थी क्योंकि आज अनमाच्ट में भोग लगाने के लिए एकदम ताजा मक्षन निकाल लूँगी तो मैं पहले ही निकालके रख लेती हूं और थाली सजाने लगों क्य तो मैं केवल यहां पर हलवा पूड़ी मक्षन और देसी घी जो बनाया गया है उसका भोग लगाऊंगी जो मुझसे हो सकेगा वही मैं भोग लगाऊंगी तो यहां पर मैं थोड़ी डेकोरेशन कर लेती हूं सबसे पहले मैंने यहां पर थोड़ी हो यह देखिए मैं पूजा की तैयारियां तो मैं यह देखिए चार ड्रेस लेके आई थी काना जी की तो कितनी प्यारी लग रही हैं ड्रेस तो मैं यहां पर मुकोट माला बासुरी और यह एक उनकी आईज निकल गए थी मैं आईज भी लेके आई थी और पहले जदी से फटा-फट आसन लग अच्छे से सजा दिया है और कैसे लगा आप सब्सक्राइब रहा है तो यहां पर मैंने भी कपड़े चेंज कर ली हैं फटा-फट क्यूंकि मौनिंग में साड़ी पहन के तो नहीं काम कर सकती मैं तो इसलिए अभी मैंने साड़ी जो मुकी की ब्लाउज कुछ और साड़ी क कुछ और मुझे जो हाथ लगा मैंने फटा-फट क्यूंकि लेट हो रहा था पूजा के लिए तो सबसे पहले हम अपने लेड्डू को पाल का शनान करा लेते हैं चर्णामिट मना लेते हैं तो यहां पर मैंने चर्णामिट के लिए लिया है कच्छा दूद, दही, हनी, और गंगा जल, तोलसी जी की पत्ते मैंने ले रखे हैं उच्छे से और देसी घी इन पांचों चीजे से अच्छे से मैं इस्नान करा दूँगी फिर बाद में गंगा जल से एक वर और इस्नान करा देंगे और चर्णामिट भी बनके एक दम तयार है भोग लगाने के लिए जो हमने बनाया है तो यह सब घर का ही है देसीगी दही और दूद्ध वो तो रेडिमेट ही होगा बस मैंने यहां पर उनको नहला दिया है अच्छे से नहला दुला के एक जो मैं रुमा लास्ट मॉर्निंग में ही थोड़ा समाल लेकी आई थी बिस्कुट टॉफिया जो जो ल जाके क्योंकि सुन्दर सा क्या बगवान जी तो वैसे भी इनको कोई भी ड्रेस बना दो एकदम सुन्दर ही लगते हैं तो यहां देखिए एकदम मेरे लड़ू को पाल हो गए हैं तैयार नहां दो के स्नान करके और कितने प्यारे लग रहे हैं नजर ना लगे किसी की तो मैं इन्हें आशन ग्रेंड करा देती हूं और बाकी की तैयारी कर लेती हूं मैं तो वाकी जो मैं सासा समेटती भी जा रही हूं समान क्योंकि जादा फैल ही नहीं क्योंकि जारा सा फैल तो मेरा बेटा उठाके ले जाएगा समान तो यहां पर इत्र लगा देते हैं क्योंक पूजाद में हलवा पूड़ी और माखन का भोग लगाया है मिस्री माखन जो ने बहुत ही पसंद है और मेरी यहां पूजा भी कम्प्लीट हो गई है तो यह देखिए पूजा मेरी एकदम से कम्प्लीट हो चुकी है मैंने छोटा सा हबन भी किया था और यह मेरी डेकुरेश तो इसने पहले ही माथा टेक के पहले केला खा लिया कि मुझे पहले पश्याद दे दो मापर बनी कर रहा था मुझे बहुत ज़्यादा परिसान तो मैं थोड़ दिर इसको बाहर खिलाने ले आई मैंने का फिर खाना खाते हैं तो पहले इसको थोड़ा सा बेला देते किसी जिन तो मैं ऐसे प्लांट दिखा रही थी बाहर दिखा रही थी तो खुस हो रहा था इतने ज्यादा मेक अप नहीं करने दिया मैंने किवर ड्रेस ही पहना दी और नेक्स यह तो पार्ट वन है पार्ट टू मैं जो लेकर आऊंगी उसमें दिखाऊंगी मैंने अपने बच् कितनी तेज हवा चल रही है तो सारा हो गया था तो खाने में आज मैंने बनाया है राजमा चावल हालू पूड़ी हल्वा सारी चीचे तो यहां थी चला रहा है गाड़ी और दिखिए मसीन में जो मेरे कपड़े सुभा से हल्की बूदा बांदी तहीं अब तेज हो गई तो यह सारे मसीन की कपड़े मुझे रूम में ही कही ना कहीं सैट करने पड़ेंगे तो चलिए फिर इसके थोड़े दिर में कपड़े साहल घृए हुआ हुआ है तो मैं कर प्रची नेखे थी थोड़े रेस्ट और देखे मैंने कपड़े कैसे खलाए है यह सेट कर दीए मैंने कपड़े सुप जाएंगे अन्या आ चुकी है और यह देखिए कट्टा ओड़के इदर आगे मैंने दोके डाला था यह और यह चुप गई थी अन्या आगे यह बारे सो और यह मेरी पेटे की एक गुड है विट किये है अपने सूज निकाल दी भाहर बारी सो रही है इसलिए अंदर सूज और सॉक्स नो निकाल देगी अब लंच वॉक्स और बॉट्ल दोनों सिंक में डाले की हां रख दो बैग रख तो बहुत भारी हो जाता बैग है काल दो लंच वॉक्स कैसे रहे तुमारे टेस्ट दोनों सीट मिली दिखाने लग गई है अपनी टेस्ट सीट जो आज उसके दो टेस्ट थे मतलब 11 अरिक से उसके एक्जाम है तो रिवीजन टेस्ट है टेली दो तिन होते हैं तो मुझे दिखा रही थी कि यह मेरा कंप्री हो लिया था ठीक हुआ और कुछ मैंने सम्मिट कर लिया था और यहां पर मेरे घर पर आए हैं कुछ कैस्प तो मैं उनके लिए फटफट लगा देती हूं खाना तो मैंने बनाया था राजमय चावल राइता तो यहां पर मैंने राइता थोड़ा आलक टाइप से बनाया है ऐसा राइता मेरी नननत बनाती है मेरे हस्में को बहुत अच्छा लगता है तो उन्होंने बूलता ऐसा वाला बना देना तो इमने चौका नहीं है है बूंदी का ही रहता है समेके बल काला नमक नमक साधा वा कुछ चाहिए होगा तो आवास दे देंगे तो यहां पर मैं करा देती हूं लंच गैस्ट को तो आज का ब्लॉग हम यही पर कतम करते हैं तो कैसा लगा आज आज का ब्लॉग आप सभी को अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूले मिलती हूं आप से नेक्ट वीडियो में मतलब कल और अगर हो सका तो सेकंड पार्ट कल लेके आओंगे वैं बाई बाई